सब्सक्राइब कीजिए भारत योगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब बटन प्रेस करें और बेल आइकॉन प्रेस करना न भूलें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और ये पिलकुल फ्री है नमस्ते मैं हूँ आचारे प्रतिष्ठा और स्वागत है आपका संदे स्पेशल एपिसोड योगा विद आचारे प्रतिष्ठा में यहां सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में वो कौन से तीन ऐसे होम मेड फेस पैक्स हैं जो आपकी त्वच्छा को ड्राइनेस से रूखी त्वच्छा से बदल करके बना सकते हैं दमक्ती चमक्ती ग्लोइंग त्वच्छा आप हमारे इन तीनों फेस पैक्स को देखिए और साथ में हमारा अगले एपिसोड देखना मत भूलेगा क्योंकि अगले एपिसोड में हम आपको यह बताएंगे कि सर्दियों में भी आप रूखी बेजान त्वच्छा को दमक्ता हुआ चमक्ता हुआ कैसे बना सकते हैं य वाइटेमिन बी भी होता है, मिनरल्स भी होते हैं यह अपने आप में आंटी ऑक्सिदेंस भी होते हैं और साथ में पोटाशियम और मेगनेशियम भी हमें भर पूर मात्रा में हमारी तवच्छा को मिलता है वाइटेमिन ए भी होता है क्योंकि पपाया में पपीते में तो इ के लिए आपको आप पपीता लीजिए और पपीते का अच्छे से पेस्ट बना लीजिए यानि पपीते का पल्प ले करके उसका पेस्ट बना लीजिए और उसमें एक चमच शहद मिला दीजिए मैच्ट पपीते में शेहद मिला करके आप इसको एक हफ़ते के लिए बना करके फ्रिज में भी रख सकते हैं सुभा नहाने से पहले आप अपने चेहरे को अची तरह से धो लीजिए और फिर आप इस पैक को अपने चेहरे पर एपलाई कीजिए फॉर एराउंड 20 मिनट इसको लगा रहने दे और 20 मिनट के बाद अब आप अपना चेहरा धो लें आप हफ़ते में 3 से 4 बार तक इस पैक को लगा सकते हैं दूसरा पैक है मिल्क एन आलमंट पैक दूद एक तरह का नाचुरल मॉस्चुराइजर होता है जिसमें न्टियोंस होते हैं, वाइटमिन बी होता है, प्रोटीन होते हैं, मिनरल्स होते हैं जैसे की कैलशियम, पुताशियम, मेगनेशियम, सिलेनियम और यह एक बहुत अच्छा natural source है हमारी cracked skin और dry skin को heal करने का तो खासतोर पर सरदियों में यदि आप ये pack लगाते हैं जिसमें की दूद भी है और साथ में बादाम भी है बादाम is a rich source of vitamin E, antioxidants and proteins that are the basic requirements for maintaining healthy and well-nourished skin तो ये एक बहुत ही effective anti-aging agent भी है जो की prevent करता है wrinkles की appearance को यानि जुरियां जो आपके चेहरे पर हो जाती है उनसे आपकी रक्षा करता है और age spots से आपको दूर रखता है और ये बहुत ही आसान homemade pack है इसके लिए आप लगभग 8 से 10 बादाम लीजिए और रात भर उनको पानी में soak करके रख दीजिए इनका आप अच्छे से paste बना लीजिए और इसमें दो चमच दूद डाल दीजिए और अच्छे से इसको फेट लीजिए ये cream जैसा तयार हो जाएगा आप अपने चेहरे को अच्छी तरह से धूए और उसके बाद पूरे चेहरे पर गर्दन तक भी इस पाक को एपलाई कीजिए बीस मिनट तक लगा रहने दे और फिर अपनी चेहरे को धो लें आप ये भी एक हफ़ते का बना करके अपने फ्रिज में रख सकते हैं और हफ़ते में आप इसे चार से पांच बार रिपीट कर सकते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंग ये हमारी तवचा को हील करता है खास तोर पर अगर रूखी तवचा है तो इसके लिए राम बान का काम करता है हमारे डामेजड स्किल स्किन सेल्स को रिजुविनेट कर देता है और सेल जेनरेशन को प्रमोट करता है ये हमारे स्किन टोन को भी इंप्रूफ करता है और साथ में natural glow हमारे skin पर ला देता है इसमें बहुत अधिक मात्रा में potassium होता है one of the major minerals that moisturize dehydrated skin इसके साथ benefit of natural oils for skin and hair are numerous banana के अंदर और इसी प्रकार से olive oil जो है वो हमारी तुचा को moisturize करता है rejuvenate कर देता है dry skin को और ये एक perfect moisturizer है dry और dull skin के लिए ये one of the best homemade packs है dry skin के लिए और खास्तोर पर सर्दियों में आप इस pack को लगा करके अपनी तुचा को दमकता हुआ बना सकते हैं dry skin से दूर रह सकते हैं आपको लेना है एक banana और उस एक banana को peel कर लीजे छील लीजे और अच्छे से mash कर लीजे पेस्ट बना ले अच्छे से और उसमें आप एक चम्मच ओलिव ओल डाल दीजे इसको अच्छे से mix करें और अपनी चेहरे को अच्छे से दो करके अपने चेहरे पर apply कीजे let it stay for 20 minutes and then wash off your face thoroughly with water आप हफते में दो से तीन बार ये पैक लगा सकते हैं और आप देखेंगे that you will get glowing, soft and blemish-free skin अगर आपको ये वीडियो हेल्फुल लगा है तो अपने प्रिये जनों के साथ इसे शेर करना ना भूलें क्योंकि जितना आनंद शेर करेंगे उतना ही आनंद आपके ऊपर भी बरसेगा आईए मिलकर के एक स्वस्त समाज का निर्मान करते हैं वीडियो को शेर जरू करें, लाइक जरू करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद हरियों और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे